नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सभी का हमारे चैनल समीर सिंग गारण में और आज मैं क्या खास लेकर आया हूँ आपके लिए आज मैं लेकर क्या आया हूँ गर्मियों के फूलों के भी अभी आपने देखा के सर्दियों में वारे फूल देखें या दूसरे फूल देखें नीरी यानि के भीज से पहुत क्यार करने का प्रोसमस बहुं सरब Each यह आ aspects of the इतने फूल ख rectangular फिलेखे तो इन ऐसा ब्लों के पनाया रुआ रखने के वीए में आगे भी दिए रहना पड़ेगा नहीं तो क्या होगा कि गर्मियों में बित्कुल सन्नाटा सा हो जाएगा तो दोस्तों ये सन्नाटा दूर करने के लिए मैं लेकर क्या आया हूं ये देखें ग्रेस ओफ वर्ड का हमारे एक ही प्लेट परम पे इतने सारे बीच नहीं तो क्या होता है बीच तो ऊप्णच का आनन्द ले सके जब गर्मी जलती होई गर्मी से इंसान को रहा चाहिए होती है तो फूल देख ले आदमी ये बारा किसम है बारा में देखिए टेटोनिया डेट जो है कि पाले बहुत ही है और यह दीख देख रहे हैं आप इन में से मोस्ली हमने ते और यह हमारा जो है जीन्या डेलिया मिक्स, यानि के बड़े वाला मोटे वाला जीनिया जो है इसको डेलिया मिक्स के नाम से जानते हैं दूसरा यह कоды ओस असले वग्यांक उगता रहेगा चलता रहेगा, कि वोंटश आजयेगा, अगला है। मिनिचर में इ츠 सनफंफलावर सूरज मुकी जो है वो मिनिचर में है और यह आगे। सलोसिया जो हीनिया इसको नाम से बढयाओ की जानते हैं से यह आगे की में पॉरएटी में है यह इसको सदा बाहर कहें सदा बाहर तो देशी वाला जो होता है वह तो बड़े लंबे लंबे जाते लेकिन यह ड्वाब बरैटी में यह मिक्स कलर सीड में है आगे है यह बोज ट्राइप में संफ्लावर जो यहां तो देखे तो संफ्लावर हम दोस्तों देख रहे थे इनकलोग या पोटलिका यानि के दुफैरी भी बोलते हैं इसको तो यह आगे आपका सलोसिया क्रेस्टा जिसको कॉक्स कॉम बोलते हैं कॉक्स कॉम मतलब मुर्गे की कलगी मुर्गे के सिर्पे जैसी होती है आगे है हमारा मोर्निंग गलोरी मोर्निंग गलोरी क्या होता है जब सुबा आप उठते हैं तो आप खुलते ही ये फूल जो है पिलकुल खिले हुए मिलते हैं और जैसे जैसे धूप चड़ेगी मतलब जैसे जैसे धूप बढ़ेगा वैसे वैसे ये मोर्जा जाता है तो इसलिए इसका नाम मौर्निंग गलोरी है अब जीनिया में एक लिलिपूट वराइटी है एक तो बड़ा हो गया हो बड़े साइज में आ गया तो उसका जीनिया डेलिया मिक्स हो गया और ये जीनिया लिलिपूट वराइटी है इसके साथ एक और हम आपको देंगे, जिसको कोचिया बोलते हैं, दोस्तों आप सभी जानते हैं कि हरा रंग, हरा रंग क्या है, आँखों को बहुत भाता है, मतलब हमारे आँखों को सुकून देने का काम करता है, इसलिए प्रकृति ने, मतलब प्रमात्मा ने इतने जो हरे रंग के पेड़ पोधे की रचना की है, तो गर्मियों में जब जन्क्तिवी गर्मी में कोचिया जब आपके गमले में लगा हो, बोच टैप में बना हो, तो उसको देखते ही मन प्रसन हो जाता है, तो कोचिया हम जरूर है, तो ये तेरा तरह के हम सीड आपको सकते हैं आप, जैसे के इस टैम है, ऐसा नहीं के गर्मियों के फूल नहीं है, बराइटी थोड़ी है, लेकिन अच्छी है और बहुत अच्छी है, तो दोस्तों ये फूल आप अपने घर में लगाईए, इसके लगाने की पूरी जानकारी में दूँगा, क्योंकि देखिए पूलों में जो हम इनको लगा लेंगे, ठीक वैसे ही, जैसे मैंने पीछे जो गुंतावदी है, उनको कट करके निकाला, फूल खतम हुए, और दूसरे जो है फूल, हमारे जो इस टैम के जैसे ये देख रहे हैं, आप ये फूलों को हमने लगा दिया है, कट जमने के बाद इसी तरह से कुछ विदे सी फूल जैसे देखिए, ये जो है बल्व से बने हुए, डेफोडिल, हाइब्रेड डवल वाले, तो ये इस तरह खिल रहे हैं, कहीं हाई सिंथ भी खिल रहा है हमारा, तो ये बल्व वाले प्लांट भी गर्मियों के भी होते हैं, ये तो सर्दिय तो मैं आपको by face उसको देखा सकूं और बता सकूं, ताकि गर्मियों के बल्व भी आप लगा सकें, उसमें भी कहीं पराइटिया हैं दोस्तों, तो उमीद है आप लोगों को पसंद आएगा, अगर आपको मिल जाता है, तो कहीं सी भी लेगर के लगाईए, इसका germination का जो process है, वो मैं अगली वीडियो में आपको बताऊंगा, और नहीं मिलता है, तो दिए गए वर्ट्सेप नमबर पे, वर्ट्सेप करके आप हमें inform कर सकते हैं, और वहां से purchase कर सकते हैं, दोस्तों, धन्यवाद दोस्तों,